बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हार्वर्ड अकेडमी की तरफ से आपको वेलकम कहते हैं। हम अकाउंटिंग अकाउंटेंसी और ऑडिटिंग का पेपर वन और आज इसका पार्ट सेकंड शुरू करेंगे। पार्ट सेकंड जो Financial Accounting का है, ये डील करता है थ्योरी के साथ ही और इसमें टॉपिक्स जो रेलेवेंट होंगे accounting cycle, process and financial statement के बारे में बात करेंगे और इसके एलिमेंट पे ज़्यादातर हम बात करेंगे कि अकाउंटिंग जहाँ से शुरू होती है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट तक कैसे ट्रैवल हम करते हैं और इसके दरमियान में कौन से स्टेप्स हैं जो हमने फॉलो करने होते हैं। Each and every step important है और इसका समझना भी ज़रूरी है और डिफरेंस भी समटाइम कहीं पे जानना ज़रूरी है ताकि एक चीज़ से दूसरी चीज़ के अंदर फ़र्क हम वाज़ेह कर सकें। और जब क्वेश्चन आपका पेपर में आएगा तो ईच एंड एवरी टॉपिक को समझना हमारे लिए ज़रूरी है। वैसे तो प्रोसेस की बात करें तो जी एक जनरल जनरल एंट्री पास होती है, लेजर बनता है, ट्रायल बैलेंस बनता है और बैलेंस शीट हम बनाते हैं या फिर इनकम स्टेटमेंट में फ़लाँ फ़लाँ चीज़ आती है तो हम वो बना देते हैं। क्वेश्चन तो बड़ा सिंपल सा है, लेकिन ये जो स्टेप्स हैं अगर आपके पास जो क्वेश्चन आ जाए जैसा कि what are the transactions and events, कि ट्रांजैक्शन क्या होती है, इवेंट क्या होता है और इनके दरमियान में फ़र्क करें। तो डिटेल में जाने से पहले आपको यहाँ पे मैं थोड़ा सा उसका ओवरव्यू दे दूँ ताकि आपके माइंड क्लियर हो जाए। जब हम सिर्फ थ्योरी को पढ़ेंगे तो चीज़ों को आप फ़र्क नहीं कर पाएंगे। बहुत थोड़ा सा डिफरेंस है जब हम टेक्स्ट में पढ़ते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली जब हम इनकी बात करते हैं तो ठीक ठाक इनमें फ़र्क है, बड़ी चीज़ें हैं, डिफरेंट हैं, तो इसलिए इनका जानना ज़रूरी है। इवेंट क्या होता है, अगर हम इस टॉपिक को समझने के लिहाज से अगर आप ये कहें कि इवेंट ऐसी चीज़ होती है जो हिस्टोरिकली किसी चीज़ के अंदर वाक़ होने से अपनी जगह बना लेती है। जैसा कि पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो इसका एक जो प्रेसिडेंट है ये चेंज हो जाता है, इवेंट है, और प्राइम मिनिस्टर चेंज हो जाता है, इवेंट है। एक हिस्ट्री में नाम आ रहा है, हिस्ट्री बदल रही है, हिस्ट्री हो रही है। और इसी तरीके से कोई इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया जाए, जितने भी जो गेम्स हैं उनके कैप्टन्स हैं उनको कोई अवार्ड दे दिया जाए, या कोई अच्छी फ़िल्म है उसके जो एक्टर है उसको कोई अवार्ड दे दिया जाए, उसके लिए कोई ऑर्गेनाइज़ कर दें इवेंट। इसी तरीके से एक स्कूल के अंदर जो क्लास पास होने वाली उसको ऑर्गेनाइज़ कर दें, उसको सी ऑफ कर दें, वेल फेयरवेल उसकी पार्टी कर दें, तो जो एक ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा ये इवेंट है। और इवेंट का ज़रूरी नहीं है कि वो फिनेंशियल इम्पैक्ट रखता हो या ना रखता हो, यानी कि दोनों उसके मामलात हो सकते हैं। फिनेंशियल इम्पैक्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, और ये लेवल भी इसका बड़े लेवल पे होता है। अगर फिनेंशियल इम्पैक्ट होगा तो ठीक ठाक इसमें इन्वॉल्व होता है। और सम टाइम ऐसी चीज़ होती है जैसा कि एक आसमान से जो एक आप कहें कि जैसे कोई सैयारे आपस में टकराते हैं और कोई छोटा सा पीस गिर जाए तो ये भी एक इवेंट है, लेकिन उसका फिनेंशियल इम्पैक्ट नहीं है। ट्रांजैक्शन की बात करें तो ये माइनर लेवल पे होती है और इसकी exchange of goods and services होता है और इसमें दो पार्टीज़ इन्वॉल्व होती हैं जो आपस में ट्रांसफ़र करती हैं। एक पैसे देता है और चीज़ लेता है और दूसरा चीज़ देता है और पैसे लेता है। यानी कि अगर सिर्फ मनी की बात करें तो वो एक रिसीवर होता है और एक गिवर होता है। तो दोनों का देखें पैसे के लिहाज से एक देने वाला और एक लेने वाला। अगर हम गुड्स की बात करें या सर्विसेज की बात करें तो वो भी इसी तरीके से एक रिसीव करने वाला जिसको रिसीवर कहेंगे और एक गिवर हो जाएगा। तो ये ट्रांजैक्शन में तो देखें एक प्लान भी होता है और ये इम्पैक्ट भी करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को भी, लेकिन इवेंट्स का लाजमी तौर पे इम्पैक्ट करना ना करना ज़रूरी नहीं है। जो चीज़ वाक़ होती है और अहमियत रखती है उसको हम इवेंट कहते हैं। ट्रांजैक्शंस जो होती हैं वो बिज़नेस के जो बुक्स होती हैं उसके अंदर रिकॉर्ड भी होती हैं और फाइनेंशियल इम्पैक्ट रखती हैं। उनका एसेट्स पे, लाइबिलिटीज़ पे, कैश पे, किसी न किसी चीज़ पे इम्पैक्ट लाजमी तौर पर होता है और इसमें दो पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं। चलें बैकग्राउंड आपको बता दिया, अब थोड़ा सा डेफिनेशन पे भी बात करेंगे, फिर इनके डिफरेंस पे हमने बात करनी है। इवेंट क्या है? Event is nothing but the final outcome of a business activity. अगर हम सिर्फ बिजनेस के सिनेरियो में देखें तो बिजनेस में होने वाली कोई भी एक्टिविटी क्या है, वो आउटकम है, which affects the account balances of a company. If there is any increase of assets or decrease of assets or change in liabilities, then we can say the accounting event has taken place. अगर यानी कि एक ऐसा इवेंट जिसका इम्पैक्ट है फाइनेंशियल पहलू से, यानी कि वो एसेट्स के इंक्रीज़ या डिक्रीज़ होने से, लाइबिलिटीज़ के इंक्रीज़ या डिक्रीज़ होने से, तो उस इवेंट को हम क्या कहते हैं, अकाउंटिंग इवेंट। अगर उसका फाइनेंशियल इम्पैक्ट नहीं है तो सिंपल इवेंट होगा। इंटरनल इवेंट्स हो सकते हैं और एक्सटर्नल इवेंट्स भी हो सकते हैं। और टाइप्स ऑफ बिजनेस इवेंट्स, यानी कि जो इंटरनली जो बिजनेस को ज़्यादातर असरअंदाज होते हैं उनको क्या इंटरनल इवेंट्स कहेंगे। Internal event take place within an organization, जबकि वो इवेंट्स जो ऑर्गेनाइजेशन की बाउंड्री से बाहर होंगे उनको एक्सटर्नल इवेंट्स कह सकते हैं, या उसकी पीयर कोई कंपनी है या उसके जो साथ में राइवलरी है और उस कंपनी के अंदर कोई उस तरह का कोई ऐसा इवेंट हो जाए जो कि इसका हिस्सा नहीं, उसको हम एक्सटर्नल इवेंट कहेंगे, या event in an other organization भी आप कह सकते हैं, किसी हवाले से भी कह सकते हैं, लेकिन इस ऑर्गेनाइजेशन का वो इवेंट नहीं है। लेकिन अब कंक्लूड अगर हम इसी टॉपिक को करें इवेंट के लिहाज से कि इवेंट फाइनेंशियल इम्पैक्ट रख भी सकता है और नहीं भी रख सकता, और बड़े लेवल पे होता है, और इंटरनल भी हो सकता है, एक्सटर्नल भी हो सकता है। अच्छा, इसके बाद आ जाता है ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन तो बिज़नेस के अंदर देखें जो आ, हमारी पूरी अकाउंटिंग है वो खड़ी ही ट्रांजैक्शन पे हो रही है। जब आप जब तक कोई ट्रांजैक्शन की आप पहचान नहीं करते, ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड नहीं करते, बिज़नेस का मामला आगे बढ़ता नहीं है। तो पहली वो ईंट होती है ट्रांजैक्शन से जो शुरू होती है और इसकी बैक एंड पे एविडेंस होती है, एक डॉक्यूमेंट्री तो डॉक्यूमेंट भी अवेलेबल होता है जो रिकॉर्ड का हिस्सा बनते जाते हैं, और अल्टीमेटली उन्हीं रिकॉर्ड्स की एक सीरीज़ के ऊपर हम आगे चल के फिनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं या बिज़नेस की परफॉर्मेंस को मेज़र करते हैं। तो ट्रांजैक्शन बिज़नेस के लिहाज से, बिज़नेस में से अगर ट्रांजैक्शन को निकाल दें या ट्रांजैक्शन को बिज़नेस से अलग कर दें तो कुछ नहीं बचता हमारे हाथ अकाउंटिंग के लिहाज से। It involve exchange of goods services for value between more than one party, यानी कि एक से ज़्यादा पार्टीज़ होती हैं। फर्म और accounts and is called financial transaction, यानी कि उसमें फर्म भी हो सकती है और उसके अकाउंट्स इन्वॉल्व होते हैं and is called financial transaction, जिसमें एक से ज़्यादा पार्टीज़ इन्वॉल्व होती हैं, उसमें एक फर्म भी हो सकती है, एक पार्टी भी हो सकती है, एक से ज़्यादा फर्म्स भी आपस में ट्रांजैक्शन कर सकती हैं। तो इसको हम क्या कहते हैं, a transaction. A transaction has a monetary impact. तो ये लाजमी इसका जो है कि मॉनेटरी इम्पैक्ट लाजमी होता है। On the financial statements transaction are recorded in books of accounts. ये तीन बातें आपने याद रखनी कि इसका फाइनेंशियल इम्पैक्ट भी है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को भी इम्पैक्ट करती है और ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स में भी रिकॉर्ड की जाती है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट बातें हैं जो ट्रांजैक्शन के लिहाज से आपने याद रखनी है। Transaction which is related to purchasing of goods और selling of goods, payments to creditors etcetera are called business transaction. यानी कि ये ज़्यादातर जितनी हम सेल और परचेज के जो कर रहे होते हैं ट्रांजैक्शंस, उनको बिजनेस ट्रांजैक्शन कहेंगे। Types of accounting transactions are cash transaction and credit transaction, यानी कि जो फ़ौरन से कैश का लेन देन हो जाएगा उसको कहाँ कैश ट्रांजैक्शन कहेंगे, और जिसका लेन देन मुअख्खर होता है बाद में दो दिन के बाद, पाँच दिन के बाद, एक महीने के बाद, साल के बाद, तो उस ट्रांजैक्शन को हम क्रेडिट ट्रांजैक्शन कहेंगे। अच्छा, अब इन दोनों की बात तो हमने थोड़ी सी कर ली, इनके बारे में बैक बैकग्राउंड भी कुछ ना कुछ आपको समझ आ गया होगा, लेकिन हम जब इनके दरमियान में डिफरेंस करेंगे तो आपको ठीक ठाक अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना इनके अंदर डिफरेंस है। सो डेफिनेशन से हम स्टार्ट करते हैं। तो इवेंट अगर क्या होता है, everything that happens in human life is called an event. वो फाइनेंशियल इम्पैक्ट रखता है या नहीं रखता उसको हम इवेंट कहते हैं। जबकि ट्रांजैक्शन क्या है, transaction are the events through which the financial condition of the business change, यानी फाइनेंशियल कंडीशन चेंज होती है और इसका फाइनेंशियल इम्पैक्ट लाजमी तौर पर होता है। रिलेशन की अगर बात करें तो इवेंट टू इवेंट और ट्रांजैक्शन टू ट्रांजैक्शन क्या कोई रिलेशनशिप होता है, इसकी अगर हम बात करें, one event may or may not have relationship with one another. इसमें पॉसिबिलिटी है कि एक इवेंट का दूसरे इवेंट के साथ रिलेशनशिप हो। जबकि ट्रांजैक्शन की बात करें तो हर ट्रांजैक्शन ऑटोनमस है, यूनिक है। Each transaction is unique and autonomous, उसको अलग से रिकॉग्नाइज किया जाएगा और रिकॉर्ड किया जाएगा। जबकि एक इवेंट के साथ दूसरा इवेंट हो भी सकता है और अलग से एक सिंपल इवेंट भी हो सकता है। तो रिलेशन के लिहाज से इनमें ये डिफरेंस है। क्लासिफिकेशन की अगर बात करें तो इवेंट की आ, दो टाइप्स हैं, there are two types of event. जबकि ट्रांजैक्शन की बात करते हैं, there are different types of transaction. जैसे कि हम एग्जांपल देख लेते हैं, जो इवेंट की ट्रांजैक्शंस हैं उसमें फाइनेंशियल इवेंट्स हो सकते हैं, नॉन फाइनेंशियल इवेंट्स हो सकते हैं। जबकि ट्रांजैक्शन की बात करें, सेल, परचेज, एक्सपेंसेस, हर एक की अलग अलग से ट्रांजैक्शन होती है। तो मैग्नीट्यूड के हवाले से बात करें, साइज़ के हवाले से बात करें, तो जो इवेंट है the magnitude of event is extremely wide, जबकि ट्रांजैक्शन की बात करते हैं the magnitude of the transaction is limited compare to the event. तो ये एक इवेंट के अंदर कई सारी ट्रांजैक्शन भी हो सकती हैं, एक्सपेंसेस, इनकम, सेल और परचेज, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, यानी कि इसका साइज़ छोटा है ट्रांजैक्शन का। पार्टी की बात करें तो there is no need for a party to organize the event, कि इवेंट को मैनेज करने के लिए, इवेंट होने के लिए पार्टी का होना लाजमी नहीं है। पार्टी के बगैर भी इवेंट हो सकता है। जैसा कि एक इवेंट हो गया कि जी uh, आसमान से कोई चीज़ गिर गई ज़मीन के ऊपर। ट्रांजैक्शन क्या है, जिसको हम मेट्योर कहते हैं, मुझे नाम सही पहले नहीं आ रहा था, मेट्योर, इसकी स्पेलिंग मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। मेट्योर जो होते हैं आसमान से जो गिरते हैं, जिसको रात को भी अक्सर आप नज़र आता है और जिसको हम कहते हैं वो एक बुझता हुआ सितारा। ट्रांजैक्शन क्या है, the transaction requires two parties. इसमें क्या कितनी पार्टीज़ इन्वॉल्व होती हैं, दो पार्टीज़ होती हैं, एक सेलर है तो साथ में बायर है, एक हम बायर हैं तो दूसरा कोई सेलर होगा, ठीक है। दो पार्टीज़ का होना लाजमी है, कम अज़ कम एक से ज़्यादा ज़रूर पार्टीज़ होती हैं ट्रांजैक्शन की जब हम बात करते हैं। एक्सचेंज की जब बात करें, जब कोई चीज़ों का लेन देन होता है तो क्या कोई इवेंट होता है? In the event of an exchange of goods or services it may or may not always happen. Event का कोई चीज़ों के लेन देन में होना लाजमी नहीं है कि वाक़ हो, जबकि ट्रांजैक्शन जब होती है या एक्सचेंज चीज़ों की, गुड्स की, सर्विसेज की होती है तो उसमें ट्रांजैक्शन टेक प्लेस होती है। In the event of an exchange of goods or services at it always happens. तो ट्रांजैक्शन चलती ही इसी चीज़ पे, exchange of goods and services पर। अगर हम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की बात करें तो इवेंट में डॉक्यूमेंट का अवेलेबल होना लाजमी नहीं है, जबकि ट्रांजैक्शन इसके बगैर कंप्लीट नहीं होती। It is not necessary to have a valid document for the event. Event के साथ अटैच को वैलिड डॉक्यूमेंट या उसका डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करना या डॉक्यूमेंट मैनेज करना सम टाइम मुमकिन होता है, सम टाइम मुमकिन नहीं होता। ट्रांजैक्शन की बात करें तो इसमें डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लाजमी चीज़ है। The transaction must have a valid document. अच्छा, इसके बाद है रिकॉर्ड ऑफ अकाउंट्स है। Event it may or may not be necessary to hold an account for the event. अगर इवेंट फाइनेंशियल इम्पैक्ट रखता है तो उसका अकाउंट बनेगा, उसका अकाउंट मैनेज किया जाएगा, जबकि नॉन फाइनेंशियल इम्पैक्ट रखने वाले इवेंट का रिकॉर्ड होना लाजमी नहीं है और वो नहीं होता उसका अकाउंट। ट्रांजैक्शन की अगर बात करें तो ये किसी न किसी हेड्स ऑफ अकाउंट्स में आता है। It is necessary to hold an account for every transaction. Her transaction का, यानी कि वो सेल्स का अकाउंट है, परचेजेस का अकाउंट है, एक्सपेंसेस का अकाउंट है, तो इस तरीके से वो अकाउंट्स के ज़रिए से ही उसको रिकॉर्ड किया जाता है। मोटिव, मोटिव क्या है, ख्वाहिश इसकी बैक एंड पे, there may be There may be or may not be specific motive behind the event जबकि ट्रांजैक्शन की बात करें तो इसमें लाजमी तौर पर इवेंट के अंदर मोटिव होता है। There must be a purpose behind every transaction और इवेंट की बात करते हैं तो पर्पज़ समटाइम हो भी सकता है समटाइम पर्पज़ नहीं भी हो सकता है depending on the nature of the event जैसे कि मेट्योर की बात की, उसमें क्या है मोटिव नहीं होता। जबकि अगर इवेंट कोई ऑर्गेनाइज़ किया जाए किसी की फेयरवेल के लिए, उसके अंदर मोटिव होता है। ट्रांजैक्शन की बात करें तो लाजमी तौर पर वो चीज़ जो फाइनेंशियल पोजीशन कंपनी की उस पर इम्पैक्ट करता है, उसको हम कहते हैं ट्रांजैक्शन। तो ट्रांजैक्शन की बेसिक डेफिनेशन ही वहीं से स्टार्ट होती है। अगर वो कोई फाइनेंशियल इम्पैक्ट नहीं रखती तो उसकी वो डेफिनेशन के अंदर फॉल नहीं होती, वो ट्रांजैक्शन नहीं होती। मॉनेटरी वैल्यू की अगर बात करें तो इवेंट का लाजमी तौर पर नहीं है कि वो there may or may not be monetary value in the event कि इवेंट का मॉनेटरी वैल्यू यानी कि पैसे के लिहाज से उसकी मेजरमेंट करें तो होना या ना होना ज़रूरी नहीं है, जबकि ट्रांजैक्शन लाजमी तौर पर मॉनेटरी वैल्यू के पर बेस करती है। The transaction must have a monetary value अगर मॉनेटरी वैल्यू नहीं है तो उसको हम नहीं कह सकते ये ट्रांजैक्शन है। फाइनेंशियल चेंज की बात करें तो इवेंट में लाजमी नहीं कि फाइनेंशियल चेंज आए, जबकि ट्रांजैक्शन के अंदर लाजमी तौर पर फाइनेंशियल चेंज आती है। Financial changes do not have to happen by an event event की तनाजुर में लाजमी नहीं है कि वो वाकई ट्रांजैक्शन में होता है। Every transaction must have a financial changes इसके बाद फर्दर जो इनके अंदर डिफरेंस बस ख़त्म हो गया, यही इनके डिफरेंस थे जो हमने डिटेल से कवर किए। तो आपको बाकी बताते चलें कि हार्वर्ड अकेडमी ने अकाउंट्स यानी कि अकाउंटेंसी और ऑडिटिंग की क्लासेस स्टार्ट कर दी हैं, जिनको आप हमारी वेबसाइट www.harvardacademy.com से ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी Optional Subjects में अगर आपका फ़िलासफ़ी, साइकोलॉजी, टाउन प्लानिंग या पंजाबी में कोई है तो आप उसको भी ऑप्ट कर सकते हैं, उनकी जो कोर्सेज हैं वो भी आपको मिल जाएंगे। तो आज का सेशन यहाँ पे इख्तिताम करते हैं, इंशाअल्लाह नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। खुदा हाफ़िज़।